पवन सिंग जैसा शायद ही कोई होगा भाई पवन सिंग जब भी कुछ करते हैं बड़ा ही दिल लगा के करते हैं फिर वो चाहे उनका चुनाव प्रचार ही क्यों नहों जी हाँ भले ही लोग सभा चुनाव में उन्हें टिकट नहीं दिया गया लेकिन इसकी जरासी भी रंजिस उन्हें नहीं है अपने पाटी के लिए किस तरह से जीतोड कैमपेनिंग करनी है ये तो कोई पवन सिंग से सिखे भाई पवन सिंग है कि बिहार में अपनी पाटी के उमजबूत करने के लिए मोधी सरकार के जिस तरह से हाथ से हाथ मिलाकर साथ दे रहे हैं इसे देखकर यहीं कहना हो भाई पवन सिंग को शायद भाजपा ने कमा का था अगर पवन सिंग को बिहार के किसी भी सीट से वो चुनाव लड़वाते भाजपा को सबसे बड़ी जीत वहां मिलती लेकिन खैर चुनाव प्रचार में एक स्टार प्रचार की भूमी का निभाकर भी पवन सिंग इतने जादा भीड बटोर रहे हैं को कि उतनी जादा पवन सिंग को देखने के लिए पवन सिंग को सुनने के लिए यहां तक कि उनकी एक जलक पाने के लिए लोग दूर दूर का सफर तैकर कर उन्हें देखने आते हैं उन्हें सुनने आते हैं इससे ये पता चलता है कि आगे आने वाले लोग सभाचुना यानि कि हम बात कर र रहे हैं अगर उनके केंपेन से बिहार में भाजपा को बहुत बड़ी बढ़त मिलती है तो आगे आने वाले 2024 के लोग सभाचुनाओं में पवन सिंग को एक एहम टिकेट मिल सकता है या फिर ये भी हो सकता है कि बिहार के विधान सभाचुनाओं में पवन सिंग को खड़ा कि जाए और बिहार का मुख्य मंतरी घोशित किया जाए कुछ भी हो सकता है क्योंकि ये भाजपा सरकार है ये उनहीं को आगे करती है जो जनता हित पहले सोचते हैं और पवन सिंग से जादा जनता के हित के बारे में कौन सोच सकता है भोजपुरी जगत की होट और मसाले दार ग है